हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में आपका स्वागत है, जिसमें होती है म्यूचुअल फंड की बात आपके साथ हिंदी में। मैं गोपी कृष्ण आज आपसे चर्चा करूंगा कि SIP में क्या Compounding काम करती है। SIP या म्यूचुअल फंड Stock Market में Compounding काम करती है? अगर करती है तो किस तरह से करती है या नहीं करती है। देखिए, पहली चीज़, इन सभी विषयों के विषय में जानकारी करने के पहले एक चीज़ अपनी सबको मालूम होनी चाहिए कि म्यूचुअल फंड या Share Market में रिटर्न की कोई गारंटी नहीं है। जब रिटर्न की कोई गारंटी ही नहीं है तो यहाँ पे Compounding कैसे काम करेगी, आप ही सोचिए, विचार करिएगा। सिर्फ जो पिछले रिटर्न आते हैं उनको दिखाने के लिए या उनका कैलकुलेशन करने के लिए बताया जाता है कि हाँ, अगर Compounding हो तो यहाँ पे इतना रिटर्न आएगा। लेकिन यहाँ पे जब रिटर्न की गारंटी ही नहीं है, कोई रेट ऑफ इंटरेस्ट ही नहीं फिक्स है, तो आपको कैसे जो है फिक्स इंटरेस्ट रिटर्न मिलेगा। तो पहला आंसर ये है कि यहाँ पे रिटर्न की कोई गारंटी नहीं है। जब रिटर्न की गारंटी नहीं है तो यहाँ पे SIP में आपका जो है Compounding किसी भी तरह का कोई भी Compounding काम नहीं करती है। जब Compounding होती नहीं है तो हमारे फंड्स में बढ़ोतरी कैसे होती है? क्या हमारे पैसे में कोई ग्रोथ नहीं होगी? हम जितना निवेश करेंगे उतना ही पैसा मिलेगा या उससे कम मिलेगा? तो देखिए, यहाँ पे जो है आपकी रुपी कास्ट एवरेजिंग काम करती है। म्यूचुअल फंड में जब आप SIP के द्वारा निवेश करते हैं तो रुपी कास्ट एवरेजिंग काम करती है। रुपी कास्ट एवरेजिंग का मतलब ये होता है कि, और एक चीज़ और है कि म्यूचुअल फंड में दो चीज़ों का कॉन्सेप्ट चलता है, एनएवी और यूनिट्स। एनएवी और यूनिट्स दो कॉन्सेप्ट चलते हैं। जब आप निवेश करते हैं तो आप पैसा लगाते हैं और जो एनएवी उस समय होती है उसके बेसिस पे आपको यूनिट्स का अलॉटमेंट होता है। और जब आप सेल करते हैं तो जो यूनिट्स होती हैं, जितने यूनिट्स होते हैं, क्वांटिटी होती है, उनका पैसा और जो एनएवी होती है दोनों को मल्टीप्लाई कर दीजिए तो उतना पैसा आपको मिल जाता है। तो आज के समय में जो मार्केट है, किसी फंड्स की जो आज एनएवी है, क्या 15 साल 20 साल बाद वही एनएवी रहेगी या इससे ज़्यादा होगी? इसका साधारण सा उत्तर यही है, कोई भी देश हो, कोई भी कंट्री हो, वो हमेशा आर्थिक रूप से आगे बढ़ता रहेगा। किसी भी देश की इच्छा नहीं होती, चाहे जो भी सरकार हो, हर सरकार का नैतिक दायित्व होता है और वो भी चाहती है कि रास्ते अलग-अलग हो सकते हैं, कोई किसी चीज़ को प्रमोट करेगा, कोई किसी चीज़ को प्रमोट करेगा, लेकिन विकास सबकी प्राथमिकता होगी, चाहे जो भी सरकार हो।
कोई जब अपने देश का विकास ही होगा, कंट्री का विकास होता रहेगा, तो आपकी एनएवी जो आज के समय में है वो अगले आने वाले 10 साल, 15 साल, 20 साल बाद यही नहीं होगी। इसका कैलकुलेशन फिर कैसे किया जाए, हम एक पूरा कैलकुलेशन कर रहे हैं, आप इसको देखिए, समझ में आ जाएगा और आपके कॉन्सेप्ट भी क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि अपने उसमें किसी ने पूछा है क्या म्यूचुअल फंड में Compounding काम करती है, SIP में compound one time lump sum investment में काम करती है, तो इसका भी उत्तर हम अभी बाद में देंगे। देखिए यहाँ पे जो है ये चार्ट हमने कैलकुलेशन किया है। मिस कोई है मिस्टर ए हैं, इन्होंने पाँच हज़ार रुपये का एक इन्वेस्टमेंट किया, उस समय एनएवी थी दस रुपये, तो नंबर ऑफ यूनिट्स इनको अलाट होंगे पाँच हज़ार को आप दस से डिवाइड कर दीजिए, पाँच हज़ार यूनिट्स अलाट होंगे। और उस समय इनके पास टोटल नंबर ऑफ यूनिट्स हो गए पाँच हज़ार रुपये, ये पाँच सौ, इसकी वैल्यू वही रहेगी पाँच हज़ार रुपये ही, कितनी रहेगी, पाँच हज़ार रुपये रहेगी। जब मल्टीप्लाई करेंगे इसको, देखिए number of units multiply by NAV पाँच हज़ार हो गए। उसके बाद नेक्स्ट मंथ इन्होंने फिर पाँच हज़ार रुपये अपने निवेश किए, पाँच हज़ार रुपये फिर लगाए, उस समय एनएवी थी ग्यारह रुपये। तो इस तरह से इनको टोटल मिले चार सौ चौवन पॉइंट पचपन यूनिट्स। पिछले महीने क्या और ये दोनों जोड़ दिए जाएं तो इनका हो रहा नौ सौ चौवन पॉइंट पचपन, और जो अब इन्होंने इन्वेस्टमेंट हुआ इनका दस हज़ार रुपये, टोटल पाँच हज़ार, पाँच हज़ार, दस हज़ार रुपये, लेकिन एनएवी बढ़ चुकी है तो इनके पैसे की वैल्यू हो गई दस हज़ार पाँच सौ रुपये। फिर जब तीसरे महीने इन्होंने निवेश किया उस समय number of units NAV sorry NAV जो है बढ़ गई, बारह रुपये हो गई, तो नंबर ऑफ यूनिट्स इनको मिले पाँच हज़ार को जो है बारह से डिवाइड कर दीजिए, चार सौ सोलह पॉइंट सिक्सटी सेवन टोटल यूनिट्स हो चुके तेरह सौ इकहत्तर पॉइंट बाईस। और इनकी जो फंड वैल्यू पंद्रह सौ रुपये इन्वेस्टमेंट किए थे, इसकी फंड वैल्यू हो गई है सोलह हज़ार चार सौ चौवन रुपये चौंसठ पैसे। इसी तरह से ये इन्वेस्टमेंट करते चले आ रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे सिक्स नंबर पे जब इनका तीस हज़ार रुपये इन्वेस्टमेंट होगा जाके पाँच हज़ार रुपये इन्होंने फिर लगाए, क्योंकि SIP चल रही है, SIP मंथली जाएगी, तो नंबर ऑफ यूनिट्स इनको ज़्यादा मिलेंगे क्योंकि एनएवी सात रुपये हो गई, कम हो गई, तो यहाँ पे इनको सात सौ चौदह पॉइंट टू नाइन इतने यूनिट्स अलाट हो रहे हैं और टोटल यूनिट्स इनको अब तक अलाट हो चुके हैं बत्तीस सौ छाछठ पॉइंट जीरो सेवन, three thousand two hundred sixty six point zero seven. और इसकी वैल्यू क्या हो गई बाईस हज़ार आठ सौ बासठ पॉइंट उनचास। अब देखिए यहाँ पे इन्होंने इनका टोटल इन्वेस्टमेंट है तीस हज़ार रुपये, लेकिन उस तीस हज़ार रुपये की वैल्यू है बाईस हज़ार आठ सौ बासठ रुपये।
रुपी कास्ट एवरेजिंग अब यहाँ पे आपकी काम कर रही, जहाँ से एनएवी कम हो रही या ज़्यादा हो रही, जब एनएवी कम हो रही तो आपको यूनिट्स ज़्यादा मिल रहे हैं, लेकिन जो आपकी फंड वैल्यू है टोटल देखिए वो भी कम हो गई। लेकिन और आगे चलिएगा, इसमें देखिए बारह एक साल का मैंने पूरा कैलकुलेशन लिया है। जब बारहवें महीने में पहुँचे इन्होंने इन्वेस्टमेंट किया अपना पाँच हज़ार रुपये और इस समय एनएवी है बारह रुपये सोलह रुपये, ये सोलह रुपये एनएवी, सोलह रुपये। इस समय नंबर ऑफ यूनिट्स देखिए इनको कम अलाट हो रहे हैं तीन सौ बारह पॉइंट पचास, लेकिन टोटल यूनिट्स इनको जो है एक साल में अलाट हुए पाँच हज़ार पाँच सौ चौबीस पॉइंट अट्ठासी, five thousand five hundred twenty four point eighty eight, और इसकी वैल्यू मार्केट वैल्यू जो है हो गई अट्ठासी हज़ार तीन सौ अट्ठानबे रुपये आठ पैसे। इन्वेस्टमेंट इनका कितना है और टोटल साठ हज़ार रुपये, लेकिन उसकी मार्केट वैल्यू हो गई अट्ठासी हज़ार तीन सौ अट्ठानबे रुपये। तो इस तरह से देखिए अगर एवरेज एनएवी निकालेंगे तो आपको वो भी मिल जाएगा, लेकिन इसी तरह से आपकी रुपी कास्ट एवरेजिंग काम करती है जो आपके पैसे की वैल्यू को बढ़ाता रहेगा, फंड वैल्यू आपकी बढ़ती रहेगी। जब मार्केट हाई होगी एनएवी ज़्यादा होगी तो नंबर ऑफ यूनिट्स आपको कम मिलेंगे और, और आपकी जो फंड वैल्यू है वो ज़्यादा दिखेगी। लेकिन जब मार्केट आपकी नीचे होगी एनएवी कम होगी तो नंबर ऑफ यूनिट्स आपको ज़्यादा मिलेंगे। ये आपके लिए प्रॉफिट का सौदा है। उस समय आप चाहें तो एडिशनल परचेज भी कर सकते हैं। अपने यूट्यूब परिवार के एक सज्जन ने सवाल पूछा है कि क्या लमसम में Compounding काम करती है। पहली चीज़ तो यहाँ पे Compounding नाम की कोई चीज़ ही नहीं है। जो लोग सोचते हैं Compounding जहाँ पे आपको फिक्स रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलता है वहीं पे आपकी Compounding काम करेगी। यहाँ रुपी कास्ट एवरेजिंग काम करती है, लेकिन लमसम जब आपने एक साल एक साथ परचेज कर लिया तो उसमें आपको वही प्रॉफिट मिलेगा जो कि आपकी एनएवी उसकी बढ़ करके उस समय पहुंचेगी। हाँ, अगर आप रुपी कास्ट एवरेजिंग का प्रॉफिट लेना चाहते हैं तो जब जब मार्केट आपको लगे नीचे है या जो आपने इन्वेस्ट किया था उस समय जो एनएवी थी उससे कम एनएवी आ गई तो आप उसमें निसंकोच जो है इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको इस तरह से रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलेगा। तो म्यूचुअल फंड या SIP में आपको रुपी कास्ट एवरेजिंग का बेनिफिट मिलेगा, Compounding का नहीं मिलना है। इस बात को बिल्कुल क्लियर समझ ले सभी लोग। अगर जो लोग बताते हैं Compounding वो आपको कैलकुलेशन के लिए बताया जाता है, लेकिन ये गारंटी नहीं कितनी Compounding होगी। Compounding, Power of compounding के विषय को समझाने के लिए उसका जो है प्रयोग किया जाता है, क्योंकि अगर पैसे में ग्रोथ हो रही उसको भी जो है रिटर्न परसेंटेज पे ही दिया जाएगा, कैलकुलेट किया जाएगा। इसलिए जो है Compounding वहाँ काम नहीं करती है, रुपी कास्ट एवरेजिंग करती है, सिर्फ आपको रिटर्न बताने के लिए किया जाता है।
अगर हमारा वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। जिन लोगों ने अभी तक हमारे YouTube channel Financial With Gopi Krishna को सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।